हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बेक टू माई यूट्यूब चैनल विजे माउंटेंड राइट एंड गुड मॉर्निंग ओल फ्रेंड्स मैं आज आप लोगों के सामने एक छोटी सी वीडियो लेके आया हूँ जो की मेरा व्लोग है शिमला से मना लिगा तो जिसमें कि मैं आपको बीच-बीच के सभी पॉइंट्स और सभी जगा मैं आपको वीडियो के थुरू बताना चाहूंगा आप बताये कि आप लोगों को जगा कैसी लगी और मुझे जरूर बताईए कि यह जगा कैसी है और इसके बारे में आपको मैं वैसे जितना हो सके मैं बताने की कोशिश करूंगा तो मेरे वीडियो को एंजॉय कीजिए एंड लाइक कोमेंट ज़रूर किजिए तो चलते हैं कि अभी हम कि पहुंच चुके है होटल जहां पर कि मेरे कैस्ट ठेरे हुए है तो मैं आपको दिखाता हूँ उस होटल का थोड़ा सा व्यू यह देखे फ्रेंड्स यह होटल गोल्डन फन और यहां पर बहुत सी गाड़ी भी खड़ी हुई है और देरी ना करते हैं मैं ले च प्रिय के लिए कोले में से मनाली है तो में मेरे गाड़ी मारी देखे फ्रेंड्स थोड़ा बीचे का वीव यह आपको दिखना चाओंगा जो यहां सा यह यहां सीं में सिच्प्णा को दिखना चाहूंगा मैं यह आपको दिखाना चाहूंगा अगर यहां से नीचे फांचुटा को देख लीजिए कहां पहुंचेगा बचेगा दिनी यह सुविरे सुविरे का टाइम है जो बहुती कुछ शुरत दिख रहा है तो देखे पहड़ों में बसा हुआ है पूरे चारो धरब पाइंट्री है इतना संदर लग रहा है तो मैं आपको शिमला से लेकर मनाली तक का इतना हो सब्सक्राइब कराऊंगा तो देखे शिमला अभी सुवेदे का ही नजारा है सुवेद अभी थोड़ी देर मेरे गैस लोग अंदर से ब्रेक्फास्ट करके आ जाएंगे सो देट हम चल पड़ करेंगे मनाली के लिए कि यह देखिए गाइस अभी हम पहुंचे है संदर लगर जो इसके मंदी में आता है यहां पर बहुत जोरों से वारिश हो रही है तो आप लेकी जाटे बाया का नजारा है तो इसके बाद का जो पॉइंट आए गाएगा पंडो जहां पर हम लंज कर हम खाना खाने उपरे है लंच करने यह मेरी गाड़ी है और बस हमना से लंच करेंगे फिर आगे हमने जाना है उस तरफ को यह है में हाईवे और हम जा रहे हैं अंदर खाना खाने तो उसके बाद मिलते हैं अब हम आ चुके है खना कुना साथे वापिस तो हम जा रहे हैं मनाली की तरफ देखते हैं आगे जो जो पॉंट आएंगे मैं आपको दिखाने की कोशिश करूँगा यह था यहां का व्यू और यह देखी चार तरफ कर दो कितना अच्छा है अभी बारिश हो रही है हलकी हल कि तो मैं आप गाड़ी की तरफ जा रहा हूं अब मैं आपको अगे जो जगह आएगी पंडो तो पर दैम है और उस डैम को लिखाऊंगा आपको तो तब तक के लिए मिलते हैं यहां पर सबी लोग उत्ते हुए हैं और मैं आपको जागे दिखाऊगा यह है पंडो रहा है कि अज़ते हैं जाए है तरह दिखाऊंगा कि अन्या है अज़ते हैं अज़ते हैं इस दीच ज़िए आपको बताई नहीं सेंटा यह ज़न लग रहा है जया करदा नहीं है पहना पहले हैं तो आपको कैसा लगा हुआ है इसके बाद में इसके बाद में इसके वाद में इसके बात जांगा आपको अब तक लिए को बैट गइस अभी हम पहुंची रहे हैं मनाली के लिए एंटर हो रहे है देखिए तो यह है हाईवे मनाली का मैं कुल्लू नहीं रुक पाया क्योंकि बारिश हो रही थी उस कारण से मैं आपको कुल्लू मिस हो गया आपका इसकी पर हो गया बड़ नेक्स टैम जो वीडियो ले आओंगा मैं आपके सामने तो उसमें मैं आपको कुल्लू जरूर दिखाऊंगा तो अभी मनाली के नजारे नजारों का मजा लीजिया आनंग देजिये देखिए इतना सुंदर है कि इतना खूबसूरत है और थोड़ी देर मैं कहीं गाड़ी रोक के आपको बाह मैं शायद हो सके तो मुझे पॉस्टिवल हुआ तो मैं आपको रूप के जरूर दिखाऊंगा बाहर गाइज अब हम माल रोड की तरफ पहुंच रहे हैं बीच में एक पॉइंट मिस हो गया है जो कुल्लू मैं बता रहा था मैं आपको दिखाने की वह इसलिए हुआ कि मनाली पहुंच गया है वह नाली माल रोड कॉंचे अभी इसके बाद हमारा होटल है हम मोटल जा रहे हैं जाएंगे इसके बास तो अभी मनाली महां है देखे कितना प्यारा पुपी कशय हुअ झांधprov छिगे है яр हैं कि अधे इस्देगे पेड़ों का कलर देखिए आपको कितने कितना ही कितना ही सुन्दर और खुबसूरत दिख रहा है तो अब हम जो मनाली का मॉल रोड है वहां पहुंची पहुंचने ही वाले हैं बस मैं अभी आपको दो मिनिट में दिखाता हूं सब्सक्राइब कीजिए यहां की मार्किट है और अभी थोड़ा ट्रैफिक लगा हुआ है इसके कारण थोड़ा डिले हो रहा है चली रहा है मैक्सिमम तो अभी हम माल रोड के बाद उपर अधिम्बा देवी टेंपल के पास तो हम वहीं कोई जाएंगे तो मैं आपको पहले ह तो तो दिखाऊंगा उसके बाद जो टेंपल वाला रास्ता है टेंपल की मार्किट है सब कुछ दिखाऊंगा है यह वह पहुंच में वाले जस्त दो मिनिट में बटागे कि यह देखिए यहां का विव देखिए कि इतना अच्छा अंदर का इसमें पाइंट ट्री लगे हुए न तो लाजवाब लाजवाब खुबसुरत कभी मेरा मेरा आप लोगसी यही मैं आपको यह भी बताऊंगा कि आप लोग अभी अपना ट्रिक बनाए तो मनाली जरूर आईए क्योंकि मनाली बहुत खुबसुरत जगा है और यहां की में मार्किट यहां का मॉल रोड है यह देखिए स्टार्ट हो गया है और दू मिनिट के बाद मैं अपना मोवाइल डाउन कर दूगा क्योंकि यहां पे पुलिस वाले होते हैं तो कहीं मेरा चलान ना कर देए इसकर करके प्रावत फिर भी आपको दिखा देता हूं जितना हो सकता है कि यह परहें रोड है कि आपको इसके बाद नीचे का नजारा दिखा हूं हो दो मिनिट बाद देखिए गाइज यह है हडिमबा देवी टेंपल का रास्ता जो कि इतना तंग है यहां पर कि गाड़ी चलाना भी नटी की कर्ट है तो यहां पर पर हड़िमब देवी जी हैं और आप गाट अ कि अधिया प्राइट देखिया है अधिया थे खुछ दूरत है यहां परेको पाइन ट्री है पूरे ही और यह है यहां का रास्ता है इतना छोटा रास्ता बड़े सब्सक्राइब दो गाड़िया पास जाती है अधियली गाइज आप हम पहुंच किया है अपने होटल यह है मनाली का होटल मारे गैस्ट का इतोफिया और यह है धर का व्यूव यह है छोटी की मार्किट और इधर पर एक है अधिमबादेवी का टेंपल और अधिया प आपको होटल दिखाया और कैसे लगा आपको होटल जरूर बताइए मुझे कमेंट में प्रेंड्स मैं बाहर उतर गया हूं यहां कि रिवर है व्यास रिवर अभी थोड़ी भारिच हुई है इस कारण से यह थोड़ी धुनली धुनली यह नहीं तो इसका पानी बिल्कुली होता है क्योंकि यह उपर से आती है रोतांग पास से वहीं से इसका जो स्टार्टिंग पॉइंट है वहीं से है तो यह देखिए पार को कितना खुप्चुरत नाजा रहा है अभी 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 जस्ट अभी दूप लगी है यहां पर ऐसा लग रहा है जैसे कि सच मुच इस पितना खुप्चुरत यह वह दूब नाजा रहा है मैंने आपको कहा था ना कि मैं आपको गाड़ी रोख पे जरूर दिखाऊंगा तो यह देखिए आप लोग उन्जाय कर सकते हैं यह पाइंट ट्री देखिए कितने घने और कितने सुन्दर है यह पार को अब लोग लगी ही और यह है यहां का वोड लेन है जो इपर को है ना जारा इतना सुन्दर है ना तब खुप्षूरत है आप लोग कुदी बहुत बताईए तो आप लोग कैसा लाग तो मेरा आज का यही तो गाइज मेरा आज का पेंड मोटन दिखाई ना ऐसी ही चीज आ आपको शिम्ला से लेकर मनाली जितने भी पॉइंट्स हो रिखासर को कवर करा सको आप लोगों कैसा लगा जरूर बताईए तो मेरे चैनल सुस्क्राइब कीचिए नाइक कीचिए कमेंट कीचिए और नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट वीडियो में आपको मैं जरूर जो कुल्लू का पॉइंट्स हो गया वाई तो मैं जरूर बताऊंगा है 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 मेरा जो आज का में मोटीप था जो मेरी शिम्ला से मनाली की जर्नी थी तो उसमें जितने भी बीच में व्यूपॉइंट आते हैं वह चीज में आपको एक्सप्लोड करवा सकों अच्छे से दि वीडियो को जरूर लाइक कीजिए कोमेंट्स कीजिए और मैं नेक्स्ट वीडियो में और इससे बेस्ट आपके सामने लाने की कोशिश करूंगा तब तक के लिए थैंक्यू एंड जो मुझसे रहे गया होगा तो मैं आपको उसको नेक्स्ट वीडियो में दिखाने की कोश कर दो झालोंगा, so thanks guys!